अस्सलामुअलैकुम, I hope everyone is doing great. इस वीडियो में हम जम्मू एंड कश्मीर जीके का तीसरा चैप्टर कंप्लीट करेंगे जो कि है culture of Jammu and Kashmir, और इस चैप्टर को भी हम वन शॉट में ही कंप्लीट करेंगे। ठीक है, तो बिना किसी देर के हम सीधा टॉपिक पे आते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे important fairs and festivals of Jammu and Kashmir. इसमें जो पहला फेस्टिवल हमने लिया है वो है लोहड़ी, और इसको सेलिब्रेट किया जाता है on thirteenth of January every year. हर साल thirteenth of January Lohri celebrate की जाती है। ठीक है, ये jkssb ने एक एग्जाम में सीधे क्वेश्चन पूछा था कि लोहड़ी कब सेलिब्रेट की जाती है, तो आपका आंसर क्या होना चाहिए, thirteenth of January. All right, इस फेस्टिवल को मकर संक्रांति भी बुलाते हैं और ये सेलिब्रेट किया जाता है टू welcome the spring. हज़ारों की तादाद में लोग जिसको बोलते हैं कि डुबकी लगाते हैं होली रिवर्स में या नहाते हैं होली रिवर्स में, और हवन यज्ञास ऑलमोस्ट हर किसी घर और हर किसी टेंपल में होते हैं। और जो रूरल एरियाज होते हैं वहाँ पे एक कस्टम चलता है कि जो बॉयज़ होते हैं वो गिफ्ट्स कलेक्ट करने के लिए जो न्यूली वेड्स कपल होते हैं उनके घर जाते हैं, और जो हाल हाल में पेरेंट्स बने हुए बने होते हैं उनके घर भी जाते हैं गिफ्ट्स कलेक्ट करने के लिए। एक स्पेशल डांस जिसका नाम होता है छज्जा, यह भी परफॉर्म होता है on the occasion of Lohri. और जो जम्मू के हिली रीजन्स होते हैं वहाँ पे एक ट्रेडिशनल थिएटर फॉर्म परफॉर्म की जाती है जिसका नाम है हेरन। ठीक है, ये जो पॉइंट्स मैंने हाईलाइट किए इस स्लाइड पे, इस स्लाइड से बस आपको वही याद रखना है। ठीक है, बैसाखी सेलिब्रेट की जाती है थर्टीन्थ अप्रैल और फोर्टीन्थ ऑफ अप्रैल। ये जो बैसाखी है ये वर्ड कहाँ से आया है? ये वर्ड आया है from the first month of the Vikram calendar. जो फर्स्ट मंथ होता है इसका नाम होता है वैसाख, और वैसाख के पहले दिन पे जो जम्मू के लोग हैं वो like the rest of northern India है वो सेलिब्रेट करती है बैसाखी। ठीक है, और बैसाखी का दूसरा नाम क्या होता है? हार्वेस्ट फेस्टिवल, और ये मैरिजेस के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है। जो जम्मू के सिख्स हैं उनके लिए बैसाखी इंपॉर्टेंट क्यों है? उनके लिए बैसाखी इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो उनके टेंथ गुरु थे गुरु गोबिंद सिंह, उन्होंने फॉर्म किया था Khalsa sect on this day in the year sixteen hundred ninety nine. ठीक है, और इस टाइम पे गुरुद्वारा फुल होते हैं, आ, लोगों से भरे हुए होते हैं जो कीर्तन सुनने के लिए आते हैं और प्रेयर्स वगैरह ऑफर करने के लिए आते हैं। ठीक है, अच्छा, जो सिखिज्म है इसमें फाइव केज इंपॉर्टेंट होते हैं। ये फाइव केज क्या होते हैं? ये एक होता है के फॉर कंघा, एक होता है के फॉर कच्छा, एक होता है के फॉर कड़ा, एक होता है के फॉर कीरपन और एक होता है के फॉर केश। कंघा, कड़ा, कच्छा, किरपान और केश, ये फाइव केज होते हैं ऑफ सिखिज्म, ये आपको याद रखना है, ठीक है। और जो फाउंडर हैं सिखिज्म के, उनका नाम क्या है? उनका नाम है गुरु नानक, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। बाहू मेला ये सेलिब्रेट करते हैं कहाँ पे? काली माता टेम्पल, जो कहाँ पे है? बाहू फोर्ट में। और ये साल में <clears throat> दो बार सेलिब्रेट किया जाता है, मार्च अप्रैल में और सितंबर अक्टूबर में, ठीक है। इस जो काली टेम्पल है बाहू फोर्ट में, इसका दूसरा नाम है बावे वाली माता टेम्पल, ये भी आपको याद रखना है। दूसरा नाम क्या है इसका? बावे वाली माता टेम्पल। ये अगर ये तवी रिवर है और ये मान लो इसके जो डायरेक्शन ऑफ फ्लो है वो ये है, इसके ये होगी इसकी, ये हो गया इसका राइट बैंक और ये हो गया इसका लेफ्ट बैंक। लेफ्ट बैंक पे बाहू फोर्ट लोकेटेड है और राइट बैंक पे अमर महल पैलेस लोकेटेड है, ये आपको याद रखना है। Amar Mahal palace is located on the right bank of Tawi river and Bahu fort is located on the left bank of Tawi river and Tawi itself is a tributary of Chenab river, ठीक है। और चेनाब जम्मू एंड कश्मीर का वो रिवर है जिसकी सबसे ज़्यादा हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर जनरेट करने की कैपेसिटी है, ठीक है। जो चेनाब का रिवर बेसिन है सबसे ज़्यादा हाइड्रो इलेक्ट्रिक, अ, पोटेंशियल इसी का है। चैत्रे चौदाश ये सेलिब्रेट किया जाता है मार्च अप्रैल में और कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है? उत्तर वाहिनी, जो कि लोकेटेड है 25 किलोमीटर्स फ्रॉम जम्मू। और उत्तर वाहिनी को उसका नाम कहाँ से मिला? उत्तर वाहिनी को उसका नाम मिला जो देविका रिवर है वो इस एरिया में नॉर्थ डायरेक्शन में फ्लो करती है, इसलिए नॉर्थ को हिंदी में बोलते हैं उत्तर, इसीलिए इसका नाम है उत्तर वाहिनी इस एरिया का, ठीक है। पुरमंडल मेला, जो पुरमंडल है वो 39 किलोमीटर्स है दूर जम्मू सिटी से, और शिवरात्रि के मौके पर जो ये टाउन है इसको बिल्कुल बदला जाता है, ट्रांसफॉर्म किया जाता है, because लोग, अ, सेलिब्रेट करते हैं, अ, लॉर्ड शिवा और गॉडेस पार्वती का जो मैरिज हुआ था उसको सेलिब्रेट करते हैं 3 दिन के लिए। और ये पुरमंडल मेला कब हो, कब होता है? फरवरी मार्च में, ठीक है। पुरमंडल का दूसरा नाम है छोटा काशी, ये भी आपको याद रखना है। Another name of Purmandal is Chhota Kashi, Kashi यानी कि बनारस यानी कि मॉडर्न वाराणसी, ये भी आपको याद रखना है।
ऑल राइट, झिरी मेला अक्टूबर नवंबर में सेलिब्रेट किया जाता है और ये किसकी याद में सेलिब्रेट किया जाता है? ये बाबा जित्तू की याद में सेलिब्रेट किया जाता है। बाबा जित्तू एक सिंपल गॉड लविंग और ऑनेस्ट फार्मर थे जिन्होंने अपनी जान ली बिकॉज वो नहीं चाहते थे किसी लैंडलॉर्ड के सामने झुकना, ठीक है। उन्होंने अपनी जान ली कहाँ पे? झिरी विलेज में, जो लोकेटेड है, जो 14 किलोमीटर दूर है जम्मू से। हर साल जो झिरी के लोग हैं वो सेलिब्रेट करते हैं झिरी मेला और वो उस ग्रेट सेक्रीफाइस को याद करते हैं, ठीक है। और झिरी मेला का दूसरा नाम क्या है? Farmers fair. इस पे jkssb ने सीधा क्वेश्चन पूछा था, जहाँ तक मुझे याद है आई थिंक असिस्टेंट कंपाइलर के पेपर में क्वेश्चन आया था कि झिरी मेला का दूसरा नाम क्या है? झिरी मेला का दूसरा नाम है फार्मर्स फेयर। ये भी आपको याद रखना है। मानसर फूड एंड क्राफ्ट मेला ये 3 दिन के लिए चलता है और ये पूरी दुनिया से टूरिस्ट्स यहाँ इस मेले में आते हैं बिकॉज यहाँ पे काफ़ी यूनिक आइटम्स सेल पे होते हैं। ये जो मानसर फूड एंड क्राफ्ट मेला है ये साल में एक बार लगता है और नॉर्मली ये क-, ये किस टाइम पे लगता है? जब बैसाखी का टाइम होता है तब ये मेला लगता है, मानसर फूड एंड क्राफ्ट मेला। मेला खीर भवानी, खीर भवानी एक टेंपल है जो कि लोकेटेड है कहाँ पे? तुलमुला गांदरबल में। और जो डिवोटीज होते हैं वो इस टेंपल में आते हैं और, अ, किस मंथ में आते हैं? मई या जून में। और वो इस, अ, टेंपल में जो माता रगनिया देवी है, माता रगनिया देवी, उनको खीर चढ़ाते हैं, इसीलिए इन, इस मेले के नाम है मेला खीर भवानी, ठीक है। और इस टेंपल में एक, अ, एक स्प्रिंग भी है, एक तालाब भी है। और ये बिलीफ है जो कश्मीरी पंडित्स हैं उनका ये मानना है कि अगर इस स्प्रिंग का जो वाटर है उसका, अगर इस वाटर का कलर चेंज होता है तो अगर इस वाटर का कलर चेंज होता है टू ब्लैक तो ये माना जाता है कि आने वाले टाइम में कोई ना कोई डिज़ास्टर आने वाला है, ठीक है। ये इनका बिलीफ है, ये भी आपको याद रखना है। इसके बाद ईद उल फितर, जो रमदान होता है, मुस्लिम्स का एक काफ़ी होली मंथ होता है, इसके 29 डेज होते हैं नॉर्मली, लेकिन किसी किसी साल में 30 डेज भी हो सकते हैं। मान लो इस साल ये 30 डेज का था, ये 30 डेज कंप्लीट हो गए, इसके बाद जो पहला दिन होगा, ठीक है, उस दिन हम सेलिब्रेट करते हैं ईद उल फितर, ठीक है। और जो ईद उल अज़हा होती है ये हम, अ, अप्रॉक्सीमेटली 2.5 मंथ्स आफ्टर ईद उल फितर सेलिब्रेट करते हैं। और ये हम क्यों सेलिब्रेट करते हैं? ये सेलिब्रेट करते हैं हम हज़रत इब्राहिम ने काफ़ी बड़ी सेक्रीफाइस परफॉर्म की थी, उसी सेक्रीफाइस को हम याद करने के लिए ये फेस्टिवल सेलिब्रेट करते हैं। इतना आपको याद रखना है, इतना काफ़ी है एग्जाम के लिए।
इसके बाद हम कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ें देखते हैं, वो क्या है। पहले हम देखेंगे इस वर्ड का, इस वर्ड की मीनिंग क्या होती है। उर्स की मीनिंग क्या होती है? डेथ, डेथ एनिवर्सरी, ये आपको याद रखना है। एक एनुअल उर्स सेलिब्रेट किया जाता है किनका? शेख नूरुद्दीन वली, या जिनका दूसरा नाम है शेखुल आलम, या जिनका और एक नाम है अलमदारी कश्मीर, ठीक है। इनका उर्स जम्मू एंड कश्मीर में सेलिब्रेट किया जाता है। और जम्मू एंड कश्मीर में स्पेशली कहाँ पे? सेंट्रल कश्मीर के चरारी शरीफ में। चरारी शरीफ कहाँ पे लोकेटेड है? चरारी शरीफ लोकेटेड है बडगाम डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। यहाँ पे शेखुल आलम अलैहि रहमा का श्राइन है, ठीक है। और जब इनका उर्स होता है तो हज़ारों की तादाद में लोग आते हैं different parts of the valley से, और वो यहाँ पे एक होली इवेंट होता है उसमें पार्टिसिपेट करते हैं। उस इवेंट का नाम है क्लॉथ चेंजिंग, या जिसको पोशाक बंदी भी बोलते हैं। और यहाँ पे स्पेशल प्रेयर्स पूरे दिन चलते हैं, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और एक उर्स सेलिब्रेट किया जाता है जम्मू एंड कश्मीर में, वो उर्स है शाह हमदान रहिमाहुल्लाह, और जिनका दूसरा नाम है अमीर कबीर, ठीक है। और अमीर कबीर, इन्होंने काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले प्ले किया है इन स्प्रेडिंग इस्लाम इन कश्मीर, और इनका काफ़ी बड़ा रोल रहा है in shaping the culture of Kashmir, because ये वही हैं जिन्होंने हैंडीक्राफ्ट स्किल्स को कश्मीर में इंट्रोड्यूस करवाया, जिसके लिए कश्मीर को पूरी दुनिया में माना जाता है, ठीक है। इनका उर्स भी कश्मीर में सेलिब्रेट करते हैं। एक और उर्स जो हमें देखना है वो है उर्स ऑफ हज़रत शाह हज़रत शाह असरारुद्दीन। और ये कहाँ पे ऑब्जर्व करते हैं? ये ऑब्जर्व करते हैं चेनाब वैली में। ये ऑब्जर्व करते हैं चेनाब वैली में। चेनाब वैली में कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट आते हैं? चेनाब वैली में आते हैं किश्तवाड़, डोडा एंड रामबन। ये तीन डिस्ट्रिक्ट चेनाब वैली कहलाते हैं, ठीक है। और ये उर्स इन तीनों डिस्ट्रिक्ट्स में सेलिब्रेट किया जाता है। ऑल राइट, मूविंग अहेड, अब हम लद्दाख के कुछ फेस्टिवल्स, इंपॉर्टेंट फेस्टिवल देखेंगे। I know Ladakh is a different union territory now, लेकिन एग्जाम में लद्दाख के फेस्टिवल से भी क्वेश्चंस आते हैं, इसलिए हम थोड़ा सा इनको भी देख लेंगे, ठीक है। सबसे पहले हेमिस फेस्टिवल, और हेमिस फेस्टिवल किन की ऑनर में, किन के ऑनर में सेलिब्रेट किया जाता है? ये सेलिब्रेट किया जाता है गुरु पद्मसंभवा के ऑनर में, जिनका दूसरा नाम है गुरु रिम्पोछे, ठीक है। और ये फेस्टिवल उनका बर्थडे सेलिब्रेट करता है। और ये फेस्टिवल कहाँ पे होता है? ये होता है हेमिस गोम्पा में, जो लार्जेस्ट मॉनेस्ट्री है लार्जेस्ट और रिचेस्ट बुद्धिस्ट मॉनेस्ट्री है लद्दाख की, ठीक है। और जो लेह में जो एयरपोर्ट है उस एयरपोर्ट का नाम इन्हीं के नाम पे है, Kushok Bakula Rinpoche. Kushok Bakula Rinpoche domestic airport ये लेह में है और ये दुनिया का हाईएस्ट डोमेस्टिक एयरपोर्ट है। इंडिया का तो हाईएस्ट है ही, दुनिया का वन ऑफ द हाईएस्ट है। ऑल राइट, ये भी आपको याद रखना है। सिंधु दर्शन फेस्टिवल ये होता है on the banks of river Indus. किस जगह पे? ए, इंदस बैंक पे एक जगह है जिसका नाम है शाही मानला, ठीक है। और ये, अ, जो सिंधु दर्शन फेस्टिवल है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है, ठीक है। और इस फेस्टिवल के टाइम पे म्यूजिकल शोज होते हैं, आर्ट एग्जीबिशंस होते हैं। और इस, ये फेस्टिवल क्या करता है? ये फेस्टिवल सिंधु रिवर को प्रमोट करता है as a symbol of country's communal unity and harmony, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फेस्टिवल होता है लद्दाख का, ठीक है। इंदस रिवर इंडिया में सिर्फ लद्दाख के थ्रू ही फ्लो करता है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। लोसार फेस्टिवल ये होता है टिबेटन न्यू ईयर। ये लोसार फेस्टिवल हिमाचल प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश में भी सेलिब्रेट किया जाता है और लद्दाख में भी सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। और ये सेलिब्रेशन पंद्रह दिन के लिए चलती है। और, और इसमें आप क्या याद रखोगे, और ये लोसार फेस्टिवल जहां तक मुझे याद है अरुणाचल प्रदेश में भी सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। और एक इंपॉर्टेंट फेस्टिवल स्पितक गस्टर फेस्टिवल, ये फेस्टिवल है celebration of peace and prosperity. ये दो दिन का फेस्टिवल होता है और ये स्पितक मॉनेस्ट्री में सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। और यहाँ पे इस टाइम पे, इस फेस्टिवल के टाइम पे एक मास्क डांस जिसका नाम होता है छम्स, वो एक मेजर अट्रैक्शन होता है इस फेस्टिवल का, ठीक है। अगर आप इस पिक्चर में देख सकते हो, यहाँ पे इन्होंने एक मास्क पहना है ड्रैगन का और ये डांस कर रहे हैं, इसी को बोलते हैं छम्स, ठीक है। कुछ और इंपॉर्टेंट फेस्टिवल लद्दाख के, दशमोचे फेस्टिवल, टकटोक फेस्टिवल, यूरू कपगियात, लद्दाख हार्वेस्ट फेस्टिवल, माथो नगरंग फेस्टिवल। एक और फेस्टिवल होता है, इसको बोलते हैं, कोई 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 बुक लिखती है सागा दावा और कोई कोई बुक लिखती है साका डावा। अब जो भी है ये भी आपको याद रखना है, मे बी एग्जाम में ये ऑप्शन आपको दिख जाए। ऑल राइट, तो चलते हैं आगे। कुछ और फेस्टिवल जो कि अक्सर न्यूज़ में रहते हैं, उनमें से सबसे इंपॉर्टेंट टुलिप फेस्टिवल। इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया जाता है at tulip garden Srinagar in the month of April every year. ठीक है, ये टुलिप गार्डन है जो कि श्रीनगर में लोकेटेड है और ये एशिया का लार्जेस्ट टुलिप गार्डन है। ठीक है, ये आपको याद रखना है। अहरबल फेस्टिवल ये भी 2021 में हेल्ड किया था, कहाँ पे? कुलगाम में। ठीक है, अहरबल क्या है? एक वाटरफॉल है और इस वाटरफॉल के अराउंड ही ये फेस्टिवल सेलिब्रेट किया गया था। अहरबल वाटरफॉल को नाइग्रा फॉल्स ऑफ कश्मीर भी बोलते हैं, नाइग्रा फॉल्स ऑफ कश्मीर, ये भी आपको याद रखना है। जम्मू एंड कश्मीर गवर्नमेंट ने गुरेज फेस्ट, गुरेज वैली में Gurez festival, three day Gurez festival भी ऑर्गेनाइज किया था टू प्रमोट टूरिज्म, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, बंगस अवाम मेला बंगस वैली में सेलिब्रेट किया गया था फेस्टिवल जम्मू एंड कश्मीर के हंदवाड़ा में, और इस फेस्टिवल में जो आर्टिकल 370 एब्रोगेट किया गया था उसको, उसकी जो एक एनिवर्सरी कंप्लीट हो गई थी वो मार्क करने के लिए इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया गया था। ठीक है, बंगस वैली कहाँ पे लोकेटेड है? कुपवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में, और कुपवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में कहाँ पे? हंदवारा में। ठीक है, और एक इंपॉर्टेंट फेस्टिवल जिसका नाम है सुबरदार मेला, ये भी आपको याद रखना है। सुबरदार मेला कहाँ पे लगता है? ये लगता है भदरवा में। ठीक है, और इस मेले पे क्वेश्चन आया था फाइनेंस अकाउंट्स असिस्टेंट में, बहुत सारे लोगों ने ये क्वेश्चन स्किप किया और उनमें से एक मैं भी हूँ, बिकॉज मुझे भी इस फेस्टिवल का उस टाइम पे आइडिया नहीं था। हालांकि मैंने जम्मू एंड कश्मीर की करंट अफेयर्स एक साल की बहुत डिटेल्ड पढ़ी थी, लेकिन उसमें ये मैंने नहीं पढ़ा था। ठीक है, और क्वेश्चन यही आ गया। ठीक है, और एक इंपॉर्टेंट फेस्टिवल वो होता है शिकारा फेस्टिवल, और ये कहाँ पे हेल्ड होता है? डल लेक इन श्रीनगर। ठीक है, और इस फेस्टिवल का मतलब एम क्या होता है? इस फेस्टिवल का एम होता है कि जम्मू एंड कश्मीर में टूरिज्म को प्रमोट किया जाए, और 2016 से इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया जाता है, और इस फेस्टिवल के टाइम पे शिकारा रेसेस वगैरह भी परफॉर्म किए जाते हैं। ठीक है, ये जुलाई और अगस्त के टाइम पे होता है ये फेस्टिवल।
अब हम आते हैं popular dances of Jammu and Kashmir पे। सबसे पहले हम देखेंगे हाफिज़ा नगमा, और ये किस पे बेस्ड होता है? क्लासिकल म्यूजिक ऑफ कश्मीर, जिसको बोलते हैं सूफियाना कलाम। जो इंस्ट्रूमेंट हाफिज़ा नगमा में यूज़ होता है उसका नाम है संतूर, ठीक है। और ये भी आपको याद रखना है, जो संतूर है कश्मीर में, जम्मू एंड कश्मीर से एक पर्सन है जिनका नाम है शिव कुमार शर्मा, ये बहुत बड़े संतूर प्लेयर हैं। एक और नाम है, अगर संतूर का नाम आया इंस्ट्रूमेंट का तो भजन सोपोरी का भी हमें नाम लेना है, ये भी काफ़ी बड़े संतूर प्लेयर हैं, ठीक है। पूरी, पूरे इंडिया में या पूरी दुनिया में इनका और शिव कुमार शर्मा का नाम है संतूर बजाने में, ठीक है। हफीज़ा नगमा में एक फीमेल डांसर होती है और, अ, उनके, उनके साथ काफ़ी, अ, मेल्स भी होते हैं जिन जो इंस्ट्रूमेंट्स बजाते हैं। ये जो फीमेल डांसर होती है वो डांस करती है, ठीक है। और जो म्यूजिकल नोट्स होते हैं उस पे जो, जो डांसर होती है जिसको हफीज़ा बोलते हैं, वो अपनी जो फीट्स होते हैं वो हिलाती हैं टू द म्यूजिकल नोट्स। गीतरू ये परफॉर्म किया जाता है at the fest, at the time of festivals, जैसे कि रूरल वेडिंग्स जो होती है या कोई सोशल फेस्टिवल होता है। ये पहाड़ी एरिया ऑफ जम्मू में ज़्यादा पॉपुलर है और इसमें डांस भी होता है और सिंगिंग भी होती है, ठीक है। बच्चा नगमा ये डांस फॉर्म जनरली परफॉर्म करते हैं कहाँ पे? कल्चरल गैदरिंग्स में या वेडिंग्स पे, ठीक है। और बच्चा नगमा को कौन परफॉर्म करता है? बॉयज़, ठीक है। अगर कोई जो आदमी होगा वो इसको परफॉर्म करना चाहेगा वो भी कर सकता है, लेकिन उसको ड्रेस करना होगा एज बॉय, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है। और जो ड्रेस ये डांसर्स पहनते हैं ये रिजेंबल करता है टू द ड्रेस जो कथक डांसर्स पहनते हैं, ठीक है। कथक कहाँ से है, कहाँ का क्लासिकल डांस है? I think Uttar Pradesh का, जहाँ तक मुझे याद आ रहा है, ठीक है। रोफ ये डांस फॉर्म प्रैक्टिस की जाती है ऑन फेस्टिवल, फेस्टिवल्स जैसे कि ईद, और इसको ग्रुप ऑफ विमेन जो एक दूसरे को फेस करती हैं, ठीक है। और जैसे आप इस पिक्चर में देख सकते हो ये एक ग्रुप है, इनके सामने एक और ग्रुप है, ठीक है। और ये इसमें इस डांस फॉर्म की सबसे खास बात क्या होती है, ये जो फीट्स की मूवमेंट होती है, फीट की मूवमेंट होती है इन डांसर्स की, वो इनकी खास बात होती है, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है। वुजनाचुन ये जो डांस फॉर्म होती है ये जनरली परफॉर्म करते हैं एट आफ्टर द जो वेडिंग के रिचुअल्स होते हैं, जो जब सारे वो ख़त्म होते हैं और जो ब्राइड होती है जब वो रेडी होती है अपने पेरेंटल होम जाने के लिए, जब वो रेडी होती है कि वो अपना पेरेंटल होम छोड़ दे, ये नचुन उस टाइम पे जो वुज नचुन है वो उस टाइम पे परफॉर्म करते हैं। जो कश्मीरी पंडित फीमेल्स होती हैं वो ब्राइडल रंगोली के ब्राइडल रंगोली के अराउंड गैदर मतलब वो जमा होती है और वो ये वुज नचुन डांस करती है, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है। धमाल डांस, जो डांसर्स होते हैं वो इस डांस को परफॉर्म करते हैं, ठीक है। जो वो वाइब्रेंट कलर्स रोब्स पहनते हैं और कॉनिकल कैप्स पहनते हैं, ठीक है, जिसपे बीड्स वगैरह लगी होती हैं। हर कोई इस डांस को परफॉर्म नहीं कर सकता, सिर्फ जो मेल्स होते हैं वातल क्लैन के वो इस डांस को परफॉर्म करते हैं स्पेशल ओकेजन्स पे। ऑल राइट, कुद डांस ये परफॉर्म किया जाता है टू ऑनर द लोक देवताज और ये मोस्टली रात को किया जाता है। डांडिया रास ये डांस फॉर्म परफॉर्म की जाती है लोहरी के टाइम पे और ये एक हाईली प्रोफेशनल डांस है जिसमें काफ़ी हाई लेवल के स्किल्स लगती हैं और प्रैक्टिस भी लगती है। अगर आप इस इमेज में देख सकते हो तो ये यहाँ पे डांडिया रास करते हैं। जगराना डांस, ये डांस फॉर्म जो है ये वेडिंग सेरेमनीज के टाइम पे परफॉर्म की जाती है। ये डांस फॉर्म <clears throat> सिर्फ लेडीज़ परफॉर्म करते हैं और ये तब किया जाता है on the day before the groom sets off for his in laws house. जब ग्रूम को अपने इन लॉज के घर निकलना होता है उससे पहले ये जगराना डांस परफॉर्म किया जाता है। अब हम देखते हैं popular music of Jammu and Kashmir. सबसे पहले हम देखेंगे छक्कर, ठीक है। ये पहले सारंगी, रबाब और जो घड़ा होता है जिसको कश्मीरी में नोट बोलते हैं उनके साथ छक्कर को पहले परफॉर्म किया जाता था, लेकिन अब इसमें हारमोनियम का भी यूज़ होता है, ठीक है। ये पॉपुलर फॉर्म है ट्रेडिशनल जो फोक म्यूजिक है कश्मीर का, उसकी ये पॉपुलर फॉर्म है छक्कर, ठीक है। लिखा है यहाँ पे छकरी, लेकिन कश्मीर में बोलते हैं छक्कर। ऑल राइट। इसके बाद सुरमा। सुरमा एक सॉन्ग होता है डोगरी में जो एक जो न्यूली मैरिड गर्ल है उसका जो उसकी जो पेन है, उसकी जो ग्रीफ है वो दर्शाता है। और वो ये सुरमा जो सॉन्ग्स होते हैं वो अपने हस्बैंड के लिए गाती है जो हस्बैंड आर्मी में होता है और उसकी पोस्टिंग कहीं दूर होती है, उसकी याद में ये सुरमा, ये जो सॉन्ग्स होते हैं ये गाए जाते हैं, ठीक है। इसके बाद लडीशा, ये क्या है? ये ये एक सरकास्टिकल फॉर्म ऑफ सिंगिंग है। जो सॉन्ग्स लडीशा में गाए जाते हैं या जो गा, गाए जाते हैं वो सोशल और पॉलिटिकल कंडीशंस पे होते हैं और मतलब उन पे एक सरकास्टिकल वे में उन पे टिप्पणी करते हैं, ठीक है, और वो काफ़ी ह्यूमरस होते हैं। ये एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के साथ गाए जाते हैं जिसका नाम है डुकर, ठीक है।
सूफियाना म्यूजिक ये क्लासिकल म्यूजिक है कश्मीर का, इसका अपना राग सिस्टम है और जिसको, जिसका नाम होता है मकाम, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। बक ये एक कोरस नैरेटिव सिंगिंग है, ये इसमें कम से कम दस सिंगर्स होते हैं और इसमें म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट का यूज नहीं होता है, ठीक है। Sorry if I pronounce this incorrectly, या इससे पहले अगर मैंने किसी वर्ड का, अ, प्र-, इसकी किसी वर्ड की प्रोनाउंसिएशन गलत बोली हो तो उसके लिए सॉरी, ठीक है। बेंथे ये एक कोरस सिंगिंग है जो परफॉर्म की जाती है बाय, अ, गुज्जर्स एंड बकरवाल्स, और ये जो, अ, इसमें जो डांस होता है वो परफॉर्म किया जाता है बाय सिक्स और सेवन मेंबर्स, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। इसके बाद हेंजे ये एक अनदर म्यूजिक स्टाइल होता है, इसको कश्मीरी पंडित्स परफॉर्म करते हैं on religious and cultural festivals. अगर कोई कल्चरल फेस्टिवल होगा या रिलीजियस फेस्टिवल होगा उस टाइम पे इसको परफॉर्म किया जाता है, ठीक है। इसके बाद हम आते हैं शॉल्स पे। कश्मीर में जो शॉल्स बनते हैं इनको दो टेक्निक से प्रिपेयर किया जाता है, एक लूम वोवन जिसको कायनी शॉल बोलते हैं, या दूसरा नीडल एम्ब्रॉयडर्ड जिसको सोजनी शॉल बोलते हैं, ठीक है। और जो इस शॉल का फैब्रिक होता है वो तीन टाइप का हो सकता है, शहतूश, पश्मीना एंड रफल, ठीक है। शहतूश जिसका दूसरा नाम होता है, इसका, इसको बोलते हैं किंग ऑफ वूल। ये एक रिंग के थ्रू पास होता है, इसीलिए इसको रिंग शॉल भी बोलते हैं। इसको कहाँ से हासिल किया जाता है? इसको, अ, एक टिबेटन एंटीलोप होता है जिसका नाम होता है चीरू, ठीक है, चीरू, और उसी चीरू से ये शहतूश मिलता है, ठीक है। पश्मीना, इसको दुनिया भर में कश्मीरी वूल के नाम से जानते हैं, और ये एक स्पेशल गोट से मिलता है जिसका नाम होता है कैप्रा हिरकस। और ये कहाँ पे होती है? ये कैप्रा हिरकस इसको रियर करते हैं शेफर्ड्स, जो पेंगोंगसो लेक है इसके अराउंड, ठीक है, जो शेफर्ड्स वगैरह रहते हैं वो इन कैप्रा हिरकस जो गोट्स हैं इनको पालते हैं और उनसे पश्मीना मिलता है, ठीक है। ये जो पेंगोंगसो लेक है इसका वन थर्ड पार्ट ही लद्दाख में आता है और two third part People's Republic of China में आता है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। और जो रफल होती है ये तीसरी, अ, तीसरा टाइप होता है फैब्रिक का जिससे शॉल्स बनाते हैं। <clears throat> जो ये शॉल इंडस्ट्री है इसको, इसके फाउंडर किनको माना जाता है? सुल्तान जैनुल आबिदीन, जिनका और एक नाम है शाही खान, या जिनको कश्मीर में और एक फेमस नाम से बुलाते थे बड़शाह।
जो ज़ैनुल आबिदीन थे, थे इनका इनके फादर का नाम था सुल्तान सुल्तान सिकंदर। सुल्तान सिकंदर ही वो किंग है जिन्होंने श्रीनगर की जो हिस्टोरिक जामा मस्जिद है उसको कंस्ट्रक्ट किया था, ठीक है। Sultan Sikandar constructed the Jama Masjid in Srinagar. और जो ज़ैनुल आबिदीन है उन्होंने इस जामा मस्जिद को एनलार्ज करवाया था, ठीक है। सुल्तान जो ज़ैनुल आबिदीन है इन्होंने ऑलमोस्ट फिफ्टी ईयर्स तक जम्मू एंड कश्मीर पे हुकूमत की है, ठीक है। और इन्होंने रैनावारी में एक लंगर भी लगवाया था जिसका नाम था जोगी, जिसको बोलते थे जोगी लंगर। और इन्होंने श्रीनगर में पहला वुडन ब्रिज भी बनवाया था झेलम पे, जिसका नाम है जैना कदल। ये भी आपको याद रखना है। इसके बाद कॉपरवेयर, जो कॉपरवेयर क्राफ्ट है ये कश्मीर कल्चर में काफ़ी सालों से है और हिस्टोरियंस बिलीव करते हैं ये जो आर्ट है इसको इंट्रोड्यूस किया था आर्टिजन्स ने और ट्रेडर्स ने, जो कहाँ से थे, ईरान से और इराक से, ठीक है, ऑलमोस्ट 700 साल पहले। और एक इस्लामिक स्कॉलर जिनका नाम था मीर सैयद अली हमदानी, या जिनका दूसरा नाम है अमीर कबीर, ठीक है, इन्होंने ही इस कॉपरवेयर को कश्मीर में इंट्रोड्यूस करवाया था, ठीक है, during the reign of during the reign of Sultan, I think ये आए थे सुल्तान सिकंदर और सुल्तान कुतुबुद्दीन। ये आपको एक बार देख लेना है कि अमीर कबीर किसके रेन में आए थे कश्मीर, ठीक है। जहाँ तक मुझे याद रहा है या तो सुल्तान सिकंदर है या तो कुतुबुद्दीन है, दोनों के, दोनों में से किसी एक के टाइम पे आए थे। और ये जो कॉपरवेयर है ये काफ़ी फ्लरिश हुई during the reign of Zainul Abidin, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। जो कॉमनली यूज्ड प्रोडक्ट्स हैं कॉपरवेयर के वो है तशनर, ये, ये होता है तश और ये होता है नार, ठीक है। ये एक पोर्टेबल हैंड वॉश सिस्टम होता है। जब कश्मीर में अगर आप कहीं मैरिज पे जाओगे तो आप, आपको सबसे पहले इसी से, इससे आपको पानी, ठीक है, इससे आपको पानी ड्रॉप करेंगे आपके हाथ पे और इससे इसमें जो वाटर होता है वो इसमें कलेक्ट होता है, हाथ धोने के लिए यूज़ होता है। इसके बाद त्रम, ठीक है, इसमें खाना खाते हैं, ठीक है, चार लोग यहाँ पे बैठते हैं मैरिजेस में और खाना खाते हैं। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ है समोवार, ठीक है, इसमें चाय होती है और इसके अंदर कोयला होता है और उस और बाहर चाय होती है, ठीक है, वो चाय गर्म रहती है। ये तीनों चीज़ें आपको याद रखनी है। ये कुछ कॉमनली यूज्ड प्रोडक्ट्स हैं कॉपरवेयर में।
इसके बाद पेपर माशी, ये हैंडीक्राफ्ट जो है कश्मीर का, इसको भी कश्मीर में इंट्रोड्यूस किया था मीर सईद अली हमदानी ने, जो कि पर्शिया से आए थे, ठीक है। और पेपर माशी अस, असल में पेपियर मैशी है, पेपियर मैशी, और ये एक फ्रेंच वर्ड है जिसका, जिसकी मीनिंग है च्यूड पेपर, च्यूड पेपर, ठीक है। ये जो पेपर माशी है <clears throat> इससे काफ़ी डेकोरेटिव आइटम्स बनाए जाते हैं, ठीक है, जैसे कि बाउल्स बनाए जाते हैं, कप्स बनाए जाते हैं, boxes, trays, bases for lamps, ठीक है, और छोटे-छोटे ऑब्जेक्ट्स भी बनाए जाते हैं, ठीक है। अगर आप यहाँ देखोगे तो ये एक सोप केस है, ठीक है, और इस पे ये जो ऊपर आप देख रहे हो ये पेपर माशी की हुई है। अब हम देखेंगे जम्मू एंड कश्मीर के कौन-कौन से प्रोडक्ट्स हैं जिनको अभी तक जीआई टैग मिला है। ये टॉपिक कैसे आया इसमें, मुझे लगा कि पेपर माशी इसमें आया है तो हम ये भी देख ही लेते हैं। आठ प्रोडक्ट्स हैं जम्मू एंड कश्मीर के जिनको अभी तक जीआई टैग मिला है। सबसे पहले है पेपर माशी, उसके बाद पश्मीना, उसके बाद सैफरॉन, इसको रिसेंटली मिला था, मिला है। उसके बाद खत्मबंद, खत्मबंद क्या होता है, इसको बोलते हैं wood work done on ceilings. अगर आप इस इमेज में देख देख सकते हो, ये जो वुड वर्क सीलिंग पे की हो, हो रही है यहाँ पे, यही होती है, इसको बोलते हैं खत्मबंद। उसके बाद walnut wood carving, kine shawl, hand knotted carpet और सोजनी क्राफ्ट, ठीक है। ये आठ प्रोडक्ट्स हैं जम्मू एंड कश्मीर के जिनको अभी तक जीआई टैग मिला है, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है कि कौन-कौन से प्रोडक्ट हैं जिनको जीआई टैग मिला है। इसके बाद कारपेट्स, जो हैंड नॉटेड कारपेट्स होते हैं कश्मीर के, उनका लोकली क्या बोलते हैं उनको, काल बफी उनको बोलते हैं। और जो सुल्तान ज़ैनुल आबिदीन है, उन्होंने कारपेट वीवर्स बुलाए थे पर्शिया से और सेंट्रल एशिया से, और उन्होंने ही कश्मीर के जो लोकल इनहेबिटेंट्स हैं उन्होंने उनको ट्रेन किया था कारपेट वीविंग में, ठीक है। अगर आप ये देख सकते हो इमेज, ये भी कारपेट है, ये भी कारपेट, ये अलग डिज़ाइन है, ये अलग डिज़ाइन है, ठीक है। इसके बाद कुजीन, सबसे पहले हम देखेंगे वाजवान, ठीक है। ये एक मल्टी कोर्स मील होता है, कश्मीर, कश्मीरी कुजीन एक है और मल्टी कोर्स मील होता है, और इसकी प्रेपरेशन को एक आर्ट माना जाता है और ये एक प्राइड होता है कश्मीरी कल्चर में। इसमें आम तौर पे आ, सात जो मस्ट डिशेस होती है, मस्ट हैव डिशेस, वो क्या क्या है, वो है तबक माज, रिश्ता, रोगन जोश, दानिवल कौरमा, आब गोश, मर्चवांगन कौरमा एंड गोश्ताबा। ये सात चीज़ें आपको याद रखनी है। मे बी एग्जाम में आपको बोला जाए कि ये इनमें से दो तीन चीज़ें दी जाए और बोलेंगे कि ये क्या है, आपको बोलना है कि ये वाजवान के मस्ट हैव, मतलब some of the must have dishes of Kashmiri wazwan, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है।
ऑल राइट, इसके बाद एक न्यूज़ आई थी बीच में, वो ये थी कि जो उधमपुर रामनगर उधमपुर से एक कुजीन है कलाड़ी, ये एक डोगरा कुजीन है, ठीक है। और ये क्या होती है, ये राइपन चीज़ प्रोडक्ट होती है और इसको जो उधमपुर डिस्ट्रिक्ट के लोग हैं या उधमपुर से जो Shyam Kaladi cooperative limited Jammu and Kashmir है, उन्होंने इस प्रोडक्ट के लिए जीआई टैग की डिमांड की है, ठीक है। इसीलिए मैंने इसको यहाँ पे ऐड किया था because this product was in news. अब हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। सबसे पहले Jammu and Kashmir academy of art culture and languages, इसको सेटअप किया गया by the government of Jammu and Kashmir in the year 1958, ठीक है। ये आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है culture of Jammu and Kashmir में। जो पर्शो अरबिक स्क्रिप्ट है, इसको माना जाता है कि ये ऑफिशियल स्क्रिप्ट है कश्मीरी लैंग्वेज का, ठीक है। जम्मू एंड कश्मीर की गवर्नमेंट जो है और जो Jammu and Kashmir academy of art culture and languages हैं, वो पर्शो अरेबिक जो स्क्रिप्ट है उसी को official script of Kashmiri language मानते हैं, ठीक है। जो बांड पत्थर होता है ये एक ट्रेडिशनल थिएटर होता है जिसमें प्ले भी होता है, म्यूजिक भी होता है, डांस भी होता है, सैटरिकल स्टाइल में, जहाँ पे जो सोशल इविल्स होते हैं उनको डिपिक्ट किया जाता है और परफॉर्म किया जाता है वेरियस सोशल और कल्चरल फंक्शंस पे, ठीक है। जो वातल पत्थर है ये ओल्डेस्ट ड्रामा है, वाइल जो अंग्रेजी पत्थर है वो इसका लेटेस्ट एडिशन है, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब हम आते हैं कुछ सैंपल प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे। पहला क्वेश्चन है, dash dash is a festival celebrated in the month of March April in Uttar Bahini of Jammu and Kashmir. अगर आप उस स्लाइड पे वापस जाओगे, उत्तर वाहिनी में जो फेस्टिवल सेलिब्रेट करते हैं उसका नाम है चैत्रे चौदाश, ठीक है। ये भी हमने कवर कर लिया। दूसरा question, during the month of February March which of the following festival is celebrated in Purmandal of Jammu and Kashmir. Purmandal में पुरमंडल मेला सेलिब्रेट करते हैं और जैसा कि मैंने बताया पुरमंडल का दूसरा नाम है छोटा काशी, ठीक है। Dash dash dance is performed after all the rituals of wedding when the bride is about to leave her parental home in Jammu and Kashmir. ये भी हमने किया वुजनासुन। ये जिस बंदे का पेपर है उसने ये क्वेश्चन गलत किया है, ठीक है। In which year the Jammu and Kashmir Academy of Art Culture and Language was set up by the government of Jammu and Kashmir. ये हमने अभी मिसलिनियस में लास्ट में देखा। इसका करेक्ट आंसर क्या है, 1958, ठीक है।
Which is the popular form of folk music in Jammu and Kashmir? ये हमने देखा, Chhakar is the popular form of folk music in Jammu and Kashmir. और छक्कर में क्या यूज़ होता है? सारंगी यूज़ होती है, रबाब यूज़ होता है, घड़ा जिसको कश्मीर में नोट बोलते हैं, और अभी-अभी इसमें हारमोनियम का भी यूज़ किया जाता है। ठीक है, ये आपको याद रखना है। Which of the following is a traditional dance performed at weddings in Kashmir? तो वो होता है हफीज़ा डांस। ठीक है, हफीज़ा डांस में जो इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट होता है वो होता है संतूर। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। और संतूर के दो फेमस प्लेयर्स का नाम भी बताया मैंने, एक है शिव कुमार शर्मा और दूसरा है भजन सोपोरी, ये भी आपको याद रखना है। Dash dash is a form of theatre dance performed in Jammu and Kashmir. यहाँ पे थिएटर आया तो इसका आंसर होगा बांड पत्थर। ठीक है, लास्ट में क्वेश्चन, ये फाइनेंस अकाउंट्स असिस्टेंट का क्वेश्चन है, ये हमारे पेपर में आया था। Subardar Mela takes place in which of the following location of Jammu and Kashmir? तो इसका करेक्ट आंसर है भद्रवाह। ठीक है, तो ये हमने आर्ट एंड, ये हमने culture of Jammu and Kashmir complete किया। ठीक है, I hope आपने इस वीडियो से काफ़ी कुछ नया सीखा होगा और आपको मज़ा भी आया होगा। ठीक है, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक कर सकते हो इस वीडियो को, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हो और आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। ठीक है, तो आप मेहनत करते रहो, पढ़ते रहो, because consistency is the key to success. ठीक है, ऐसा आप बिल्कुल भी मत सोचना कि अभी डेट शीट नहीं आया है, अभी फॉर्म नहीं भरा है। आप अपनी मेहनत कंटिन्यू रखो। ठीक है, यही एटीट्यूड आखिर में आपको सक्सेसफुल बनाता है। ठीक है, तो इसी थॉट के साथ हम इस क्लास को एंड करते हैं। Take care and I hope to see you guys in my next video very soon. Fi amanillah.